हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज हम सॉल्व करेंगे HP police previous year exam जो 27 March 2022 को हेल्ड हुआ था। तो इसमें सबसे पहले मैथमेटिक्स सेक्शन में हमें क्वेश्चन पूछा गया था रोम्बस से। रोम्बस के डायगोनल्स दिए हैं और रोम्बस का एरिया निकालना है। जब रोम्बस के डायगोनल दिए होते हैं तो एरिया क्या होता है, डायगोनल्स को आपस में मल्टीप्लाई करना होता है, डिवाइडेड बाय टू करना होता है। तो इससे ऑप्शन मैच कर रहा है ऑप्शन नंबर बी, तो ये यहाँ पे करेक्ट आंसर है। Now question number two check करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में सर्कल से पूछा गया है, सर्कुलर गार्डन का एरिया दिया है और पेरीमीटर निकालना है। एरिया जो सर्कल का होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर, तो पाई आर के स्क्वायर की वैल्यू है पंद्रह हज़ार चार सौ। तो आर स्क्वायर की वैल्यू मैं यहाँ से निकालूंगा तो पंद्रह हज़ार चार सौ में पाई से डिवाइड करूँगा, यानी कि ट्वेंटी टू नीचे जाएगा इसका और सेवन ऊपर चला जाएगा। जब यहाँ से डिवाइड हो जाएगा तो यहाँ पे सेवन बच जाएगा और दो ज़ीरो, तो यहाँ पे आर स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी फोर्टी नाइन और डबल यहाँ पे ज़ीरो रहेगी। तो आर की वैल्यू कितनी होगी, forty nine forty nine hundred का हमें रूट निकालना पड़ेगा, तो आर की वैल्यू आएगी यहाँ पे सेवेंटी। ठीक है, अब इस वैल्यू को पुट करेंगे टू पाई आर में ताकि हमारा पेरीमीटर निकले। पेरीमीटर ऑफ सर्कल क्या होता है, टू पाई आर होता है। तो यहाँ पे two into twenty two divided by seven into R यानी कि सेवेंटी, इसको कैंसिल आउट करेंगे टेन, बाईस दूनी चौतालीस और चौतालीस इंटू दस होंगे चार सौ चालीस, यानी कि करेक्ट आंसर है option number A is the correct answer for question number two. ना क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करते हैं। इसमें बोला था कि तीन परसेंट एप्पल क्या है, ख़राब है चार सौ पचास में से, और गुड कंडीशन में कितने एप्पल हैं वो निकालना है। तो सिंपल सी बात है, चार सौ पचास का क्या करेंगे, तीस परसेंट निकाल लेंगे, तो ये सिंपल ज़ीरो कटेगी और पैंतालीस गुना तीन कितने होते हैं, पाँच तीन पंद्रह, चार तीन बारह, एक तेरह, एक सौ पैंतीस, यानी एक सौ पैंतीस एप्पल ख़राब है चार सौ पचास में से, तो बचे कितने, चार सौ पचास माइनस एक सौ पैंतीस होता है तीन सौ पंद्रह, यानी कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन चेक करते हैं। Question number four, simple interest से क्वेश्चन आया था। सिंपल इंटरेस्ट यहाँ पे दिया है आठ हज़ार तीन सौ छहत्तर और यहाँ पे पी निकालना है, यानी कि मूलधन निकालना है। पी आर टी होती है, तो आर की वैल्यू आठ है, टी की वैल्यू सिक्स है, अपॉन में यहाँ पे हंड्रेड है, तो पी की वैल्यू रहेगी यहाँ पे आठ हज़ार तीन सौ छहत्तर divided by eight into six multiply by hundred. जब आप इसको सॉल्व करोगे तो सॉल्व करके ये आता है सतारह हज़ार चार सौ पचास, तो यानी कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर हमारे पास करेक्ट आंसर रहेगा। तो आपको मैंने यहाँ पे फॉर्मूला बताना था सिंपल इंटरेस्ट का, that is P R T divided by hundred, और पी की वैल्यू यहाँ पे निकालनी थी, एस आई तो यहाँ पे दिया था। ठीक है, ना क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। यहाँ पे पूछा गया था कि जो स्टूडेंट है वो स्कूल जा रहा है ढाई ढाई किलोमीटर पर हावर से और छः मिनट लेट पहुँचेगा, तीन किलोमीटर पर हावर से जाएगा तो दस मिनट जल्दी पहुँचेगा। तो यहाँ पे हमने निकालना था डिस्टेंस कितना है उसके घर से स्कूल तक का जो भी है, ठीक है। तो अब इसमें डिस्टेंस निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, दोनों स्पीड को आपस में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यानी three into two point five kilometre और नीचे इनका डिफरेंस लिखना पड़ेगा ज़ीरो पॉइंट फाइव और जो टाइम है उसको जोड़ना है, दस प्लस छः कितने होते हैं, सोलह होते हैं, और घंटे में कन्वर्ट करने के लिए साठ से डिवाइड करेंगे। अब यहाँ पे पॉइंट से पॉइंट कैंसिल हो जाएगा इसका दस का दस, और पच्चीस तीन होंगे पचहत्तर यानी सेवेंटी फाइव, नीचे बचेगा फाइव और यहाँ पे आएगा सिक्सटीन अपॉन सिक्सटी। तो पंद्रह पंजे कितने होते हैं, पचहत्तर होते हैं, और पंद्रह चौके कितने होते हैं, साठ होते हैं, चार एकम चार, चार चौके सोलह, तो यानी कि चार यहाँ पे करेक्ट आंसर आएगा, यानी कि option number A question number five का करेक्ट आंसर रहेगा, ठीक है। तो चार किलोमीटर डिस्टेंस स्कूल तक का है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में एक्स की वैल्यू फाइंड करनी थी, तो सिंपल सा क्वेश्चन है, इसको आप अगर मल्टीप्लाई करते हो ये आता है नाइन सिक्स नाइन और आगे की वैल्यू आ जाती है टू नाइन्टी और छत्तीस का स्क्वायर होता है बारह सौ छियानवे, ठीक है, यहाँ पे आएगा माइनस का एक्स, और इस एक्स को अगर मैं इधर भेजूँ ये प्लस का हो जाएगा, और बारह सौ छियानवे को इधर ही रहने दूँ और ये जोड़ के इधर चला जाएगा तो ये होता है बारह सौ उनसठ। इसको माइनस करोगे तो फिफ्टी नाइन और छियानवे में कितने का गैप है, थर्टी सेवन का गैप है, तो यानी कि ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा, ठीक है। तो सिंपल सा क्वेश्चन था सिंप्लीफिकेशन का, करेक्ट आंसर ऑप्शन डी। ना क्वेश्चन नंबर सेवन, ये बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। यहाँ पे एक फार्मूला लगता है, फार्मूला सिंपल सा रहता है, एच सी एफ गुणा L C M is equal to दो संख्याओं के गुणनफल के बराबर होते हैं। दो संख्या मान ले ए और बी है, ठीक है। एच सी एफ अगर पंद्रह है, एल सी एम यहाँ पे निकालना है और दो संख्याओं का गुणनफल दिया है अठारह सौ, तो यहाँ पे फिफ्टीन मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर आके ये डिवाइड होगा, तो एल सी एम की वैल्यू क्या निकलेगी, फिफ्टीन इंटू ट्वेल्व होता है वन एट्टी, और वन एट्टी के बाद एक ज़ीरो बच रहा है तो यानी वन ट्वेंटी बन जाएगा। एल सी एम की वैल्यू वन ट्वेंटी है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट आंसर रहेगा। ना क्वेश्चन नंबर एट, यहाँ पे बोला है दो का पचहत्तर परसेंट कितना होता है, तो दो का पचहत्तर परसेंट यानी कि two into seventy five upon hundred, पच्चीस चौके सौ होंगे, पच्चीस तीन पचहत्तर होंगे, दो एकम दो, दो दूने चार होगा, तो तीन बटा दो, तीन का आधा होता है वन पॉइंट फाइव, यानी कि correct answer option number C है।
क्वेश्चन नंबर नाइन, बीसीजी का टीका किसे रोकने में सहायक है? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ट्यूबरकुलोसिस को रोकने के लिए ये होता है और हिंदी में इसको यक्ष्मा कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था क्वेश्चन नंबर टेन, जो कलर ऑफ लाइट है जो कौन सा लिस्ट डेविएट करता है और कौन सा मोस्ट डेविएट करता है। तो इसका आंसर है option number A, red and violet. VIBGYOR में आप देखोगे तो सबसे पहले वायलेट आता है, एंड में आता है रेड, और जो रेड की वेवलेंथ है मैक्सिमम होती है, जिसकी वेवलेंथ मैक्सिमम है वो लिस्ट डेविएट करता है, जिसकी वेवलेंथ कम है वो मोस्ट डेविएट करता है। ठीक है, question number eleven, omega three fatty acid is not found in. तो इसका आंसर है correct answer option number D. Next question, question number twelve, तो रिफ्रैक्शन रिफ्लेक्शन से भी क्वेश्चन बनते हैं। तो यहाँ पे रिफ्रैक्शन का क्वेश्चन बना था, mirage can most likely be associated with which of the following phenomenon. तो इसका आंसर था ऑप्शन नंबर बी रिफ्रैक्शन। ठीक है, अगर ऑप्शन में टी आई आर होता टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन तो वो सही ऑप्शन होना था, अदरवाइज यहाँ पे रिफ्रैक्शन सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन चेक करते हैं। इसमें पूछा था निम्नलिखित में से कौन सी सिंथेटिक ड्रग है, मतलब सिंथेटिक ड्रग का हमने नाम बताना था। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, हीरोइन जो है सिंथेटिक ड्रग है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की इसमें बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। इसमें पूछा था रेडियोधर्मी तत्व कौन सा नहीं है, मतलब कि which of the following is not a radioactive element. तो इसमें करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी बोरोन। ठीक है, बोरोन रेडियो एक्टिव नहीं है, इसके अलावा जो भी ऑप्शन में सारे रेडियो एक्टिव हैं। ठीक है, नाउ क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन चेक करते हैं। Oil is used in froth flotation process. तो इसके लिए ऑयल यूज होता है पाइन ऑयल। ये जो है प्लस टू का जो केमिस्ट्री है, प्लस टू की केमिस्ट्री से क्वेश्चन डायरेक्ट बना है। ठीक है, नेक्स्ट है question number sixteen, Salmonella typhia typhi bacteria causes life threatening disease of. तो इसका आंसर है भाई correct answer option number D typhoid. Now question number seventeen पूछा था, सिंपल सा लॉजिक वाला क्वेश्चन है। अगर माई जो माउंट एवरेस्ट है, एवरेस्ट का रिलेशन हिमालय से है तो माउंट अबू का रिलेशन किससे होगा? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी से। नाउ अब चेक करते हैं इसमें, इसमें आपको पैराग्राफ रीड करना था, उसके बाद डिसीजन बनाने थे, इसके बेस पे आपको तीन जो प्रश्न है उनके उत्तर देने थे। ठीक है, तो देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन इसमें क्वेश्चन नंबर एटीन था। बाकी आप इसको चाहो तो पूरे को रीड कर सकते हो अच्छे से, जब आप रीड करोगे तो आपके इसके ऊपर डिसीजन बनेंगे। तो मैं सीधा आपको आंसर बताऊंगा। क्वेश्चन नंबर एटीन यहाँ पे पूछा है how many boxes placed between T box and box S. तो इसका करेक्ट आंसर है option number D more than three. जब आप खुद इसको सॉल्व करोगे तो आपको समझ आ जाएगा कैसे ये है। क्वेश्चन नंबर 19 था which of the following box is placed at the bottom most position. So भाई इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए डब्ल्यू, ठीक है। Question number 20, how many boxes are there between box W and box R. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी 3 बॉक्सेस, ठीक है। नाउ क्वेश्चन नंबर 21, यहाँ पे पूछा है निम्नलिखित में कौन सा अन्य से भिन्न है, यानी कि ऑड वन यहाँ से आपको फाइंड करना है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी ग्राउंडनट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, सिंपल है, कोडिंग से आपको कोड वाला एक क्वेश्चन है। तो इसमें आपको अल्फ़ाबेट का जो नंबर्स है, नंबर्स का पता होना चाहिए। तो इसमें कोड दिया था टुगेदर को अगर आप लिख सकते हो R Q E G R J C T, तो फ्रेंड को क्या लिखोगे। तो लॉजिक सिंपल था, एफ में अगर आप प्लस वन करोगे तो एफ नहीं, एफ में माइनस वन करोगे तो आता है डी, क्योंकि एफ के पीछे ई है, ई के पीछे क्या है डी। माइनस एक का मतलब है कि एक अल्फ़ाबेट रिमूव करना है। आर में माइनस करोगे एक तो क्या आएगा टी। इसी तरह आई में माइनस एक करोगे क्या आएगा जी, ठीक है। तीन तक तो माइनस करना नहीं, अल्टरनेटिव है इसमें। अल्टरनेटिव कैसे है, एफ में माइनस किया, आर में प्लस किया, आई में माइनस किया, उसके बाद ई में क्या करोगे प्लस करोगे तो जी आएगा, क्योंकि ई एफ जी, ई में प्लस वन करना था। एन में क्या करोगे माइनस वन करोगे, एन के पीछे जाओगे, एल एम होता है ना, एल एम एन, तो एम को रिमूव करोगे एल आएगा। डी में आगे जाओगे ई को छोड़ के, यानी प्लस वन करोगे, एक अल्फ़ाबेट छोड़ के एफ में जाओगे। तो इस तरह से इनको सॉल्व करना होता है। तो correct answer option number D है। क्वेश्चन नंबर 23 देखते हैं। यहाँ पे सिंपल सी कहानी बताइए कि जो एक रो है उस रो में 53 जो है छात्र हैं, ठीक है। राम का स्थान तेरहवा है अगर हम देखेंगे ऊपर से, तो उसका स्थान नीचे से कौन सा होगा ये इसमें पता करना है। सिंपल सा लॉजिक है, अगर यहाँ से स्थान 13 है, ठीक है, इसके बाद जो बच्चे होंगे तेरह चौके बुंजा होते हैं, तेरह बंदे अगर इधर तक होंगे तो इधर आगे कितने बचे होंगे 39 तो बचे होंगे ना, पर यहाँ पे 53 है टोटल, तो इस इट मीन्स कि यहाँ पे 40 बचे होंगे इधर साइड को बंदे। और यहाँ से अगर पोजीशन देखेंगे राम की तो ये वाली पोजीशन भी काउंट होगी, तो 40 में एक जुड़ेगा, यानी कि 41 यहाँ पे आंसर आएगा। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की इसमें बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 24। यहाँ पे बोला था कि फरवरी एक 2009 को संडे था, what day of the week was on March first 2011। तो इसमें कुछ नहीं करना है आपने, आपको क्या करना है, डेज काउंट करने, इन दो सालों के डेज काउंट करने। टू इयर्स के आप डेज कैसे काउंट करोगे, थ्री सिक्सटी फाइव मल्टीप्लाई बाय करोगे टू, क्योंकि नौ से ग्यारह तक दो साल हैं। पाँच दूने दस होते हैं, छः दूने बारह होते हैं, एक तेरह हो जाएगा, एक हासिल, तीन दूने छः, एक सात हो जाएगा, सात सौ तीस तो इजली यहाँ पे हो गया, ठीक है। अब क्या करना है, सिंपल सा ये है एक फरवरी, ये भी डेज काउंट होंगे फरवरी से मार्च तक के, इसके अट्ठाईस दिन हो गए और एक दिन इसका कितने ट्वेंटी नाइन डेज हुए, तो इट मीन्स ये हो जाएगा नाइन फाइव दिस, तो सेवन फाइव नाइन ये टोटल आ जाएगा। इसको आप सेवन से डिवाइड करोगे, इससे आपको वीक पता चलेगा कितने नंबर ऑफ वीक्स इसमें है, और जो ऑड डे आएगा उस बेस पे आप डिफाइन करोगे कि कौन सा डे है। सेवन से जाओगे एक, ठीक है, ऊपर से पाँच आएगा, ज़ीरो से जाना पड़ेगा, ठीक है। अब उसके बाद ऊपर से नाइन भी आ जाएगा। अब आठ सत्ते होते हैं छप्पन, ठीक है, बचेगा तीन। तीन क्या बचेगा इसमें, ऑड डेज। जब तीन ऑड डेज बचेंगे इसका मतलब क्या है, ठीक है, तीन ऑड डेज का क्या मतलब है, हमने करना है गिवन डेज से काउंट। तो एक डे में आएगा संडे, ठीक है, फिर आएगा मंडे, जो तीसरा दिन है वो ट्यूसडे होगा। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा करेक्ट आंसर है option number B, that is Tuesday, ठीक है। नाउ चेक करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। तो इसमें आपको सिंपल सा लॉजिक लॉजिकल क्वेश्चन है। इसमें क्या बोला बोला है, अगर आप डॉग को कैट बोलोगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, इसमें तो सिंपल पूछा था, अगर डॉग को कैट बोलोगे, कैट को लाइन बोलोगे, लाइन को ऑक्स बोलोगे, ऑक्स को आप कॉक बोलोगे, तो कॉक को एलिफेंट बोलोगे, एलिफेंट को डोंकी बोलोगे, जो फार्मर है वो किससे प्लॉ करेगा, यानी कि फार्मर अपने खेत में टिलेज कैसे करेगा। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी कॉक से, क्योंकि कॉक को क्या बोला गया है, ऑक्स बोला गया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स को देखते हैं। राम जो है श्याम से टॉलर है, ठीक है, but not as much as Ranjan. Arjun is taller than Sohan, who is taller than Shyam, ठीक है, हु इज़ शॉर्टेस्ट, तो शॉर्टेस्ट यहाँ पे बताना था आपको। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सोहन सबसे इसमें छोटा है। अगर आप ध्यान से इसको अरेंज करोगे तो आपको मिलेगा कि सोहन जो है सबसे छोटा है। नाउ क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, तो इसमें सिंपल सा पूछा था, डायरेक्शन बेस्ड क्वेश्चन है। पहले इसमें आठ किलोमीटर चलेगा, ठीक है, इस तरह से बेस्ट साइड को, फिर यहाँ से राइट टर्न करेगा, राइट टर्न करने के बाद ट्वेंटी फाइव किलोमीटर साउथ ईस्ट में जाएगा, ठीक है। तो हमने यहाँ पे निकालना था इस पॉइंट से और इस पॉइंट का डिस्टेंस कितना है। पर यहाँ पे होता क्या, एट किलोमीटर इधर बन जाता है, एट किलोमीटर इधर बन जाता है, ये पूरा ट्वेंटी फाइव बनता है। जब इसको आप सॉल्व करोगे तो ये वाली साइड का डिस्टेंस आएगा ग्यारह, ठीक है, और पच्चीस माइनस ग्यारह होता है फोर्टीन, तो इट मीन्स कि ये डिस्टेंस फोर्टीन है, ऑप्शन में फोर्टीन नहीं है, तो इसका मतलब करेक्ट आंसर रहेगा option number D, none of these, ठीक है। नाउ देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट। तो यहाँ पे सिंपल सा सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है। यहाँ पे आपको पता करना है ए का मतलब प्लस है, बी का मतलब माइनस है, सी का मतलब डिवीजन है, डी का मतलब मल्टीप्लाई है। जब इस, इसको सॉल्व करोगे तो सॉल्व करने के पास आपके पास आंसर आ जाएगा ट्वेंटी माइनस वन पॉइंट फाइव, जो होता है eighteen point five. Option C is correct answer. ना क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन देखते हैं, सीरीज़ का क्वेश्चन है, सिंपल सा जोड़ना है, कितने कितने ये सीरीज़ बन रही है, तो उस बेस पे आपको ये सॉल्व करना था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी वन थर्टी, ठीक है। ना क्वेश्चन नंबर थर्टी देखते हैं, सिंपल सा क्वेश्चन है, इसमें भी सीरीज बेस्ड क्वेश्चन है। इसको आप देखोगे ध्यान से तो इसका करेक्ट आंसर है option number A thirty five. ना क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, जो इसमें सिंपल सा आपको यहाँ पे पता होना चाहिए था नेचुरल लेक और आर्टिफिशियल लेक के बारे में। तो यहाँ पे था रणजीत सागर झील, गोविंद सागर झील, महाराणा प्रताप सागर झील और पराशर झील। ध्यान से देखोगे गोविंद सागर झील, महाराणा प्रताप सागर झील, रणजीत सागर झील ये है मैन मेड झील है, ठीक है। और पराशर झील है प्राकृतिक झील यानी कि नेचुरल लेक। तो ऑड वन यहाँ पे कौन है, पराशर झील है। Option A is the correct answer. Question number thirty two पूछा गया था इसमें कोड के बेस्ड पे, वही इसमें आपको अल्फ़ाबेट के नंबर्स पता होने चाहिए। सी ए बी को थ्री टू वन बोला है, सी का मतलब थ्री होता है, ए वन होता है, बी टू होता है। बी का मतलब क्या होगा, बी का मतलब टू, आई का मतलब नाइन, जी का मतलब सेवन। तो इसी तरह से फीड को किसमें लिखेंगे, देखो एफ जो होता है, एफ का मतलब सिक्स होता है, ठीक है। ई जो होता है फिफ्थ नंबर पे होता है, फिफ्थ नंबर पे होगा। डी कितने नंबर पे होगा, फोर नंबर पे होगा। तो six five five four option number A match कर रहा है, ये करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखते हैं। तो सिंपल सा था, एक्टिव वॉइस को अपने पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करना था, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर है option number D, I was told by somebody that there had been an explosion in the mall. तो एक्टिव पैसिव वॉइस से भी क्वेश्चन बनते हैं hp police में, तो थोड़ा सा आपको ध्यान होना चाहिए। Question number thirty four, he has fallen out with girl he wanted to marry. तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का करेक्ट आंसर है option number B, fallen in love होगा, ठीक है। Now question number thirty one, it is the time the three year old is learning how to read and write. तो यहाँ पे बोला था आपने कुछ, आपको कुछ गलती है तो उसको ठीक करो। तो यहाँ पे ठीक करना था लर्निंग की जगह मस्ट लर्न, ठीक है। Option number C is correct answer. Now अब, अ, रहता है इसमें कुछ क्वेश्चंस, यहाँ पे आपको बोला गया है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स में आप देखोगे H P ordinance not only conflict guaranteed fundamental rights but violates with existing personal laws. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है option number C B A C. तो इस तरह से इसको ऑर्डर में अरेंज करना था। बोला तो सिंपल था कि sentence given with three word in bold, choose करना था ऑप्शन जो करेक्ट सीक्वेंस बताएगा। तो सीक्वेंस बनेगी, पहले बी वाला आएगा, फिर ए वाला आएगा, फिर सी वाला आएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, तो ये सीक्वेंस बनाने के बेस पे भी क्वेश्चन बनते हैं इंग्लिश ग्रामर के hp police में, तो आप ध्यान रख सकते हो। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन में आप चेक करोगे option number D is the correct answer, C B A. तो पहले आपको सी लिखना पड़ेगा, फिर बी लिखना पड़ेगा, फिर उसके बाद ए लिखना पड़ेगा। तो इस तरह से इसमें करेक्ट सीक्वेंस बनेगी, ठीक है। तो मतलब सी में तो इतना आ गया पूरा, बी में ये वाली लाइन आएगी, ए में ये वाली पूरी लाइन आएगी, ठीक है। चूज करना है करेक्टली स्पेल्ड वर्ड, ठीक है। Question number thirty eight, option number C correct answer है, harassment double S M E N T होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन को देखोगे, यहाँ भी आपको करेक्टली स्पेल्ड देखना है, option number A is the correct answer, consensus, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी में चेक करोगे, जो कैपिटल लेटर में ये वर्ड दिया है इसके सिमिलर वर्ड ढूंढना है। पायोस, पायोस का मतलब होता है रिलीजन, रिलीजियस, तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है, ठीक है, इसका सिमिलर वर्ड है। Now question number forty one, replenish. Replenish का मतलब क्या है, कोई चीज़ दोबारा से, अ, रिचार्ज हो रही है। तो फोर्टी वन का जो करेक्ट आंसर है that is option number B, recharge, ठीक है। रेप्लेनिश का मतलब क्या होता है, रिचार्ज होना। नाउ आप चेक करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, इसमें भी आपको बताना था a hater of knowledge and learning, इसके लिए वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन क्या है। तो यहाँ से भी, अ, क्वेश्चन बनते हैं hp police में। तो hater of knowledge and learning होता है मिसोलॉजिस्ट, ठीक है। Now question number forty three, in dash to picking up milk from the grocery store we also need to get some, uh, bread because my cousin ate all of it, uh, in past week, ठीक है। तो यहाँ पे आपको देखना है कौन सा फिलअप करेक्ट रहेगा। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री का आपका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट रहेगा, in besides to picking up milk, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, तो यहाँ पे आपको सिंपल सा बोला गया है, आपने करना क्या है, डायरेक्ट स्पीच को रिपोर्टेड स्पीच में कन्वर्ट करना है, कुछ ऐसा यहाँ पे सिंपल सा काम है। Question number forty four, I am going out tonight Lakshmi said. तो फोर्टी फोर का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। Now question number forty five, king order that they should celebrate their victory. तो करेक्ट आंसर है option number C, the king said we should celebrate our victory. Now इसमें आगे क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स में आप चेक करोगे तो यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शंस दी हैं, जो फ्रेज बोल्ड में है मे और may not contain error, option following Can replace the incorrect phrase, the correct phrase that is to be replaced will be your answer. तो सीधी सी बात कही है। Question number forty forty six, everything is funny as long as it is happening to somebody else. तो सिंपल सा है question number forty six, option number D is happening to यहाँ पे आएगा, टू नहीं आएगा, ये ऑड हो रहा है तो इज हैपनिंग टू आएगा, ठीक है। Now question number forty seven, choose करना है correct meaning of idiom as underline, ठीक है। जो आइडियम यहाँ पे दिया है इसका करेक्ट मीनिंग क्या है। Everyone likes her since she always remains in high spirits. तो इन हाई स्पिरिट्स से मिलता जुलता यहाँ पे क्या है वो आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स का, फोर्टी सेवन का ऑप्शन नंबर बी यानी कि चीयरफुल, हाई स्पिरिट्स होना यानी चीयरफुल। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट को चेक करते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट में he was a king who ruled his subjects with a high hand. तो बोल्ड का आपने मीनिंग देखना है ऑप्शन में जो मिलता जुलता रहेगा इसका, इस बोल्ड अंडरलाइन का। तो क्वेश्चन फोर्टी एट का ऑप्शन नंबर ए ऑप्रेसिवली है, ठीक है। अब हिंदी सेक्शन कुछ इसमें है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, शुद्ध शब्द देखना है तो ऑप्शन नंबर ए कंठ, कंठ क के ऊपर बिंदी, ये शुद्ध शब्द है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, व्याख्या का संधि विच्छेद करना है तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी बी जमा आख्या। ना क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन, अवकाश का विलोम क्या होता है? अवकाश का विलोम ऑप्शन नंबर बी अनवकाश होता है। फिफ्टी टू में चेक करेंगे संज्ञा शब्द इनमें से कौन सा है। अगर आप ध्यान से देखते हो प्रथम क्या है, नंबर दे रहा है, संख्यावाचक संज्ञा है ये, है ना, काउंटेबल नाउन की पहचान दे रहा है, तो यानी कि option number B correct answer है। फिफ्टी थ्री शुद्ध संधि चयन करनी है तो आपके पास कुछ ऑप्शन इधर है। फिफ्टी थ्री का करेक्ट आंसर ऑप्शन बी परीक्षक इस तरह से <laughs> लिखते हैं। और फिफ्टी फोर में देखते हैं निम्न में से भाववाचक संज्ञा कौन सी है। तो फिफ्टी फोर की बात हो रही है, ऑप्शन नंबर ए मिठास यहाँ पे भाववाचक संज्ञा जो भाव दे रही है, ठीक है। Now question number fifty five, अद अधजल गगरी छलकत जाए मुहावरे का अर्थ बताना है। तो सिंपल आंसर है भाई question number fifty five option number C is the correct answer, छोटे आदमी का अधिक दिखावा, ठीक है। तो ना क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स, शुद्ध बर्तनी का चयन करना है। फिफ्टी सिक्स बताता है option number B correct answer है, उत्कंठित इस तरह से लिखते हैं। ना क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन देखते हैं, यहाँ पे आपको बिजली का पर्यायवाची शब्द कौन नहीं है वो बताना है, ठीक है। कौन सा शब्द बिजली का पर्यायवाची नहीं है, तो फिफ्टी सेवन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी ज्योत्सना। तड़ित, चपला, चंचला ये बिजली के सारे पर्यायवाची शब्द हैं। फिफ्टी एट देखते हैं, निम्नलिखित में से स्त्रीलिंग है।
तो करेक्ट आंसर ऑप्शन डी है धनवती। नाउ 59 की बात करें, उत्थान का विपरीतार्थक शब्द क्या है वो हमने यहाँ पे बताना है। तो 59 में करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए पतन। तो इस तरह के हिंदी के क्वेश्चन भी hp police में प्रीवियस ईयर पूछे गए थे 2022 में। तो 60 का देखेंगे, बह का बहुवचन क्या होगा, प्लूरल फॉर्म इसकी बे होता है, यानी कि option number C is the correct answer. 61 में है जिसका जन्म पहले हुआ हो उसके लिए एक शब्द क्या होगा, ठीक है। तो 61 का करेक्ट आंसर ऑप्शन बी अग्रज, ठीक है ना। अब इसमें चेक करते हैं 62 शुद्ध शब्द पता करना है, तो शुद्ध शब्द है ऑप्शन नंबर ए आनुषंगिक। नाउ 63 है सर्वथा भिन्न शब्द आपने बताना है, सर्वथा भिन्न शब्द। तो 63 का यहाँ पे correct answer option number B चुपचाप, इन सबसे जो भिन्न है, ऑड है। 64 में देखेंगे जिस वस्तु को पाने की इच्छा की जाए उसके लिए आपको एक शब्द देना है, उसे क्या कहोगे, ठीक है। तो एक शब्द में बोलोगे आप अभिष्ट, जिस वस्तु को पाने की इच्छा की जाए। नाउ क्वेश्चन नंबर 65 था, लारजी जल विद्युत परियोजना डैश नदी पर बनाई गई है। आंसर है ऑप्शन नंबर डी ब्यास नदी पर। नाउ 66 की बात करते हैं, पहाड़ों की वाराणसी अथवा छोटी काशी में कौन सा सांस्कृतिक उत्सव मनाया जाता है? आंसर है option number A Mahashivratri. Now question number 67 current affair का था, तो करंट अफेयर का भी आपको hp police में ध्यान रखना है, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा था, वर्तमान में समाचारों में वर्णित ई दाखिल पोर्टल किस क्षेत्र से संबंधित, क्षेत्र के साथ संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी उपभोक्ता शिकायतों से, यानी कि कंज्यूमर कंप्लेंट से संबंधित ई दाखिल पोर्टल था। क्वेश्चन नंबर 68 यहाँ पे है, राज्यसभा के सदस्य प्रत्येक दो वर्ष की अवधि के उपरांत डैश अंश के मुताबिक सेवानिवृत्त हो जाते हैं, यानी कि उनकी रिटायरमेंट हो जाती है। तो इसकी फ्रैक्शन रहती है one third, option number C correct answer रहता है, ठीक है। हर दो साल के बाद जो है वन थर्ड इसमें रिटायर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 69, तो सिंपल सा क्वेश्चन है, कोयले का सबसे बड़ा भंडार किस राज्य के पास भारत में मौजूद है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी झारखंड में। नाउ 70 की बात करते हैं, डैश प्रकार की मिट्टी भारत की अधिकतर नदियों व तटीय मैदानों में पाई जाती है। तो जो, अ, coastal areas, coastal plains of India है या रिवर बेसिन्स है, वहाँ पर पाई जाती है एलुवियल सॉइल, जिसको हम जलोढ़ मृदा कहते हैं। नाउ क्वेश्चन नंबर 71, निम्नलिखित में कौन सी नदियाँ हिमाचल प्रदेश के पर्वतों से निकलती हैं? करेक्ट आंसर ऑप्शन है ब्यास, रावी व चिनाब, ठीक है ना। बात करते हैं इसमें क्वेश्चन नंबर Question number seventy two, in which state do monsoon arrive first, मतलब किस राज्य में सर्वप्रथम मानसून आता है? इसका आंसर है ऑप्शन सी केरल में, ठीक है। नेक्स्ट है सेवेंटी थ्री, जलियांवाला बाग हत्याकांड किस त्योहार के दिन हुआ था? करेक्ट आंसर है बैसाखी के दिन हुआ था जलियांवाला बाग हत्याकांड 1919 में, ठीक है। नाउ बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर की, किस आंदोलन को अगस्त आंदोलन या क्रांति के नाम से जाना जाता है? करेक्ट आंसर है सेवेंटी फोर का ऑप्शन नंबर डी, भारत छोड़ो आंदोलन को बोला जाता है अगस्त आंदोलन के नाम से। एक है नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट जिसको असहयोग आंदोलन बोलते हैं, किस वर्ष इसे निलंबित कर दिया गया था? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर 1922 में, ऑप्शन नंबर ए। तो 1919 में ये स्टार्ट हुआ था और 1922 तक ये चला था, यानी कि 1922 में इसको निलंबित किया गया, सस्पेंड किया गया, है ना। क्वेश्चन नंबर 76, पीर पंजाल पर्वत श्रृंखला हिमाचल प्रदेश के किस पड़ोसी राज्यों में स्थित है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जम्मू व कश्मीर में, ठीक है। 77 की बात करते हैं, भारत की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? करेक्ट आंसर है Kanchenjunga. Now question number 78, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन पूछा गया था ये, हिमाचल प्रदेश का राज्य पशु पूछा था, तो सिंपल आंसर है स्नो लेपर्ड को बोला जाता है state animal of Himachal Pradesh, option D is correct answer. 79 में हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी प्राकृतिक झील बतानी थी, यानी कि natural lake that is Renuka झील है सबसे बड़ी प्राकृतिक झील हिमाचल प्रदेश में, जो सिरमौर जिले में स्थित है। Now question number 80, last question था, शिमला को ब्रिटिश भारत की ग्रीष्मकालीन राजधानी किस वर्ष में घोषित किया गया था? तो सिंपल सा आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी 1864 में, ठीक है। ये था आज का question paper जो हमने सॉल्व किया। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। बाकी keep learning and keep growing with Hpgk wale चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो नए वीडियोस नई इन्फॉर्मेशन के लिए, नए question पेपर्स के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।